Brought to you by itel.
Power that helps you to make it bigger and better in life, the new itel P series smartphone has it all.
तो दोस्तों एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है Sports Tak में। कल Lucknow Super Giants और Chennai Super Kings के बीच में चेपॉक में मैच खेला गया और हालांकि चेन्नई के क्राउड्स को निराशा ज़रूर हाथ आई क्योंकि टीम जो है उनको हार का सामना करना पड़ा, लेकिन एक अच्छी बात थी वो थी शिवम दुबे की बल्लेबाजी। कल जिस तरह से उन्होंने बल्लेबाजी की एक बार फिर सबको इम्प्रेस कर दिया और अपना इस IPL का उन्होंने तीसरा 50 जमा दिया है। और जिस तरह से उन्होंने बल्लेबाजी की, 27 गेंदों में 66 रन, जी हाँ, और इसमें 7 छक्के और 3 चौके शामिल थे। और जिस तरह से वो खेल रहे हैं, आप लोगों को पता होगा कि ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की टीम की अनाउंसमेंट कभी भी हो सकती है। और इस तरह से उन्होंने अपना केस एक बखूबी तरह से जो है पेश कर दिया है सेलेक्टर्स को। और बाकी बहुत सारे क्रिकेटर्स जो है अब उनके फेवर में बोलते नज़र आ रहे हैं कि भाई अब शिवम दुबे की बारी आ चुकी है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इंडिया के लिए खेलते नज़र आने के लिए। आ, उसके आगे जाने से पहले हम देखते हैं कि CSK के लिए जब से शिवम दुबे खेलते आए हैं किस तरह से उन्होंने प्रदर्शन किया है। येलो जर्सी में उनके हज़ार रन पूरे हो चुके हैं। ओवरऑल किस तरह से उनका प्रदर्शन रहा है CSK के लिए ओवर द इयर्स और इस सीज़न किस तरह से शिवम दुबे ने परफॉर्म किया है Chennai Super Kings के लिए, तो देखते हैं उनके स्टेटिस्टिक्स क्या कहते हैं। अगर CSK की बात की जाए, आप देख सकते हैं कि सौ हज़ार रन्स उन्होंने येलो जर्सी में खेलते हुए पूरे किए हैं और ओवरऑल देखा जाए तो 33 इनिंग्स खेली है उन्होंने CSK के लिए और हज़ार रन हो चुके हैं, 1018 रन्स हैं, एवरेज 37.7, स्ट्राइक रेट देखिए 161.07 की, 50s जो है ओवरऑल 8 है, हाईएस्ट 95 नॉट आउट है। अगर इस सीज़न की बात की जाए तो 8 मैचेस में उन्होंने 311 रन बना दिए हैं, 66 नॉट आउट. जिस तरह से उन्होंने बल्लेबाजी की उनका हाईएस्ट है। एवरेज देखिए 51.83, स्ट्राइक रेट इज 169.95। वो एवरेज देख रहे हैं आप 51.83, स्टैगरिंग एवरेज है। फोर्स और सिक्सेस देखिए 23 चौके और 22 छक्के उनके बल्ले से इस IPL में जो है आ, निकल चुके हैं और हज़ार रन जो हैं CSK के लिए खेलते हुए शिवम दुबे ने पूरे कर लिए हैं। और जिस तरह से उनकी बल्लेबाजी चल रही है, लोग चाहते हैं, लोग यहाँ कौन हैं, वो सारे पूर्व क्रिकेटर्स की मैं बात कर रही हूँ, दिग्गज क्रिकेटर्स हैं जो चाहते हैं कि शिवम दुबे जो है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में इंडिया के लिए खेलते नजर आए। यहाँ तक कि Suresh Raina ने तो Ajit Agarkar को भी गुहार लगा दी है कि भाई PLEASE आप इनको SELECT कर लीजिए। आइए देखते हैं एक्स पर अपने जो है किस तरह से Suresh Raina ने shivamdube की बल्लेबाजी की तारीफ की और क्या कहा Ajit Agarkar को। उन्होंने क्या कहा आइए दिखाते हैं। उन्होंने कहा world cup loading for Shivam Dube, और उन्होंने यहाँ पर Ajit Agarkar को टैग किया और कहा AGARKAR भाई SELECT करो PLEASE. और यहाँ पे उन्होंने इमोजी बनाई हाथ जोड़कर कि PLEASE SELECT कर लीजिए आप shivamdube को वर्ल्ड कप के लिए। आगे बात करते हैं Irfan Pathan की। Irfan Pathan का भी कुछ ऐसा ही कहना है। उन्होंने कहा is there anyone striking better than Shivam Dube in the Indian cricket at the moment in the middle death over? क्या इनसे बेहतर कोई आपको बल्लेबाज दिख रहा है इंडियन क्रिकेट में जो कि गेंद को अच्छी तरह से स्ट्राइक कर रहे हैं मिडिल और डेथ ओवर्स में? He has to be there in that flight to the World Cup, और उन्हें उस फ्लाइट में होना होगा जो वर्ल्ड कप जाएगी इंडियन टीम के लिए। इसके अलावा Robin Uthappa ने भी इनकी तारीफ की जिस तरह से वो बल्लेबाजी करते नजर आ रहे हैं। उन्होंने कहा I am Shivam Dube has been phenomenal this IPL, a brilliant 50 here tonight, stepping up when the team needed it. जिस जब टीम को ज़रूरत थी तो उन्होंने किया और उन्होंने कहा कि some intense batting from Shivam Dube, जिस तरह से वो बल्लेबाजी कर रहे हैं। तो आप लोग मुझे टीम को लेकर ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए कि जिस तरह से shivamdube खेलते नज़र आ रहे हैं, जिस तरह से उन्होंने Chennai Super Kings के लिए खेला है इस सीज़न में और जिस तरह की बल्लेबाजी वो करते नज़र आ रहे हैं, क्या आप लोग भी चाहते हैं कि shivamdube इंडियन स्क्वाड का हिस्सा हो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए? अगर आप चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपनी ओपिनियंस दीजिएगा। I do read all your comments and अच्छा लगता है जब आप कमेंट सेक्शन में जाके अपने व्यूज़ जो हैं देते हैं, पढ़कर बहुत अच्छा लगता है, खुशी होती है। तो कीप देम कमिंग, अच्छा लगेगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।